चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं आज जो कल के जो है आगे पॉइंट रहा, जहां पर मैंने बताया था कि इससे आगे हम लोग कल जानकारियां लेंगे। आज हमें पढ़ना है केंद्र और प्रांत के संबंध के आधार पर शासन के क्या-क्या प्रकार हैं। देखिए, सबसे पहला जो प्रकार इसमें मिलता है कि जब हम बात करते हैं कि जो हमारी केंद्र में सरकार बैठी है और अलग-अलग प्रांतों में, ठीक है, जो सरकार बैठी है, तो केंद्र और प्रांत के रिलेशन क्या हैं, इन आधारों पर भी जो है शासन होते हैं। उनमें सबसे पहला नाम आता है आपके एकात्मक शासन का। एकात्मक शासन क्या, ठीक है, एकात्मक शासन का यह मतलब होता है कि शासन की सभी जो शक्तियां हैं इनका केंद्रीकरण केंद्र सरकार के पास हो, यानी यूनियन गवर्नमेंट के पास ही सारी की सारी जो शक्तियां हैं ये सभी सेंट्रलाइज कर दी जाएं, केंद्रीकरण कर दिया जाए, तो ऐसा शासन आपके एकात्मक शासन के लक्षण के अंतर्गत आता है। इसमें दूसरी बात, जब इसके हम मेन कैरेक्टरिस्टिक को देखें, लक्षणों को देखें, तो उनमें शक्तियों का केंद्रीकरण, इकाइयां जो होंगी केंद्र सरकार के प्रतिनिधि एवं लचीला संविधान, ये सारी सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। क्या क्या लक्षण? पहली चीज जो है शक्तियों का केंद्रीकरण, इकाइयां आपको देखने को मिलेंगी, केंद्र सरकार के प्रतिनिधि देखने को मिलेंगे और संविधान वहां का लचीला देखने को मिलेगा। ऐसी सारी खूबियां अपने यहाँ के अब भारत में दिखाई देती है। भाई शक्तियों का केंद्रीकरण है, लेकिन अपने यहाँ दोनों चीजें क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है। कुछ शक्तियां राज्यों को भी मिली है, कुछ आपको केंद्र को मिली है। तो मतलब अगर केंद्र चाहे तो आपातकाल लगा करके क्या कर सकता है, पूरा का पूरा हमारे यहां एकात्मक शासन हो सकता है, लेकिन तब जब आपातकाल लगा हो। वैसे तो सारी चीजें डिस्ट्रीब्यूट हैं, हमारे सेंट्रल और स्टेट के बीच में पूरी रिलेशन अलग अलग हैं और पावर्स का डिस्ट्रीब्यूशन है। केंद्र सरकार के आपको बाकायदा प्रतिनिधि भी दिखते हैं, संविधान भी हमारा लचीला है। अब बात करते हैं कि एकात्मक शासन के आपके क्या-क्या गुण होते हैं। आखिर किसी देश में इसको अपनाया गया तो उस देश में इसके किन जो है आद, मतलब इनमें जितने भी आपके कौन कौन से ऐसे बिंदु हैं जो ऐसा लगता है कि ये हमारे लिए काफी फायदेमंद होगा, तो इन शासन को वहां पर अपनाया जाता है। देखिए, सबसे बड़ी चीज होती है यहां प्रशासन में एक रूपता दिखे आपको देखने को मिलेगी। जब जाहिर सी बात है एक गवर्नमेंट आपकी यूनियन गवर्नमेंट बैठी है तो हर जगह जो प्रशासन होगा वह एक स्वरूप दिखेगा। नहीं तो आपको जब स्टेट में भी पावर है, स्टेट की भी गवर्नमेंट बैठी है और केंद्र में अलग गवर्नमेंट बैठी है, तो हर एक स्टेट में अलग अलग चीजें आपको देखने को मिलेंगी, यानी प्रशासन का जो स्वरूप होगा वो हर जगह बदला हुआ दिखाई पड़ेगा। सरल शासन व्यवस्था इसका गुण होता है। जाहिर सी बात है जब केंद्र में एक सरकार है, उसने जैसा निर्देश दिया वैसे ही प्रारूप हर जगह चलेगा। संघर्ष रहित शासन व्यवस्था होगी, कुशल एवं प्रशासन जो होगा दृढ़ होगा। ठीक है, जब एक ही सरकार उस चीज को हैंडल करेगी तो प्रशासन आपका बहुत अच्छे से चलेगा सुचारू रूप से, और दृढ़ प्रशासन होगा, सख्त कानून बनेगा। मतलब हर एक चीजें जिनको हम लगवाना लागू करवाना चाहें उन पर सरकार का कंट्रोल बहुत अच्छा होगा।
मितव्ययता होगी। मितव्ययता के आधार बहुत सारे हो सकते हैं, चुनाव को भी लेकर देख सकते हैं, किसी योजना को लेकर देख सकते हैं। या मितव्ययता यानी खर्च जो होगा बहुत कम आएगा, लचीलापन होगा यानी कानून है या देश में अलग-अलग जो चीजें हैं, संविधान में पावर डिस्ट्रीब्यूट की गई जो इंस्टीट्यूशंस हैं, इन सभी में कहीं ना कहीं लचीलापन का रुख भी आपको दिखाई देगा। राष्ट्रीय एकता बनेगी, जाहिर सी बात है जब एक ही सरकार होगी, केंद्र की सरकार होगी, तो इससे राष्ट्रीय एकता की भावना को मजबूती मिलती है। संकट काल में अधिक उपयुक्त होती। हमारे यहां जब संकट काल आता है तो हम तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ का प्रयोग करते और अपने यहां एक ऐसी चीज बनाते हैं कि हम भी एकात्मक शासन के जैसे लक्षणों को पूरी तरीके से अपने यहां लागू करवा देते हैं। जब ये पहले से ही एकात्मक शासन यहां लागू है तो संकट काल में अपने आप यह गवर्नमेंट और ही बेहतर करने लगती है। अगली बात जो इसकी विशेषता में आती है, गुणों में आती, वह है सुदृढ़ विशेष जो है विदेश नीति। जहां पर भी एकात्मक शासन होता है ऐसे देशों में आपको प्रायः यह देखने को मिलेगा कि इनकी जो फॉरेन पॉलिसी होती है यह काफी कठोर, काफी मजबूत होती है। ठीक है, अपने यहां क्या है, कोई स्टेट फॉरेन कंट्री से बात कर सकता है, ठीक है, अपने यहां इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट को लेकर, कोई नई कंपनी लगाने को लेकर के, ठीक है, उनके लिए तमाम तरीके के तोहफे देता है, मतलब छूट प्रोवाइड कर देता है, जिससे कि स्टेट की अपनी जो है चीजें अलग हो जाती हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की चीजें अलग हो जाती हैं। तो जब एक ही गवर्नमेंट होगी तो वहां जो फॉरेन पॉलिसी होगी वह फॉरेन पॉलिसी बहुत ही सुदृढ़ होगी, मजबूत होगी। अब हम बात करते हैं, हमने गुण तो देख लिया, हमें बड़े अच्छी अच्छी चीजें लगी कि भाई ये तो शासन कई मायनों में जो है हमें ऐसा परिलक्षित हो रहा कि ऐसा शासन बेस्ट शासन है। अब हमें देखना है कि जब हम बात करेंगे आपके किसके बारे में, इस शासन के जो है डिमेरिट क्या है, दोष क्या क्या है, तो इन पर जब हम देखना शुरू करेंगे कि आखिर जिन जिन देशों में ऐसे शासन लागू किए गए उन देशों में क्या क्या जो है आपको डिमेरिट्स देखने को मिलती हैं। देखिए, केंद्रीय सरकार के निरंकुश होने का सबसे बड़ा भय यहां पर होता है ऐसी सरकारों में। जाहिर सी बात है जब एक सरकार केवल आपकी जो है सत्ता में बैठ जाएगी तो वहां सरकार के निरंकुश, निरंकुश का अर्थ होता है कि उस पर कोई भी क्या हो जाए, अंकुश ना रह जाए, वो सरकार जैसा चाहे वैसा करने लगे, यानी मनमानी ढंग से सरकार का व्यवहार प्रारंभ हो जाएगा। तो सबसे बड़ा दोष इसका डिमेरिट यही होता है। अगली बात, प्रशासनिक दक्षता का अभाव होगा। जाहिर सी बात है जब आपका प्रशासन, ये तो शासन बैठ गया, ठीक है, शासन सबसे केंद्र में बैठ गया, अब धीरे धीरे जो इतने बड़े आपके देश होंगे वहां पर जब ये लागू होगा तो प्रशासन में कहीं ना कहीं चूक जरूर होगी, यह सत्यता है। इसी वजह से प्रशासनिक दक्षता का अभाव आपको एकात्मक शासन में देखने को मिलेगा। नौकरशाही का शासन, जाहिर सी बात है ब्यूरो जो है क्रेसी हो जाएगी।
यानी हर जगह जो आपके प्रशासन में बैठे हुए अधिकारी हैं, इन्हीं का शासन एक तरीके से चलने लगेगा, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट में बैठा हर व्यक्ति हर एक छोटे छोटे प्रांतों में हर एक जगहों पर नहीं पहुँच सकता। ठीक है, अगली बात क्या आ रही, यह लोकतंत्र विरोधी हो जाएगा। जब समस्त चीजें आपको दिख रही कि नौकरशाही का शासन हो जाएगा, प्रशासनिक दक्षता का अभाव हो जाएगा, केंद्र सरकार निरंकुश हो जाएगी, तो लोकतंत्र तो वहाँ गायब ही हो जाएगा। सबसे बड़ी डिमेरिट क्या हो जाएगी कि ऐसा जो देश होगा वहाँ पर यह शासन आपका लोकतंत्र के विरोध में हो जाएगा। विशाल राज्यों के लिए उपयुक्त नहीं है, भारत जैसे स्टेट के लिए यह शासन आपका कहीं से भी उपयुक्त नहीं है। अगली बात क्या है, यहाँ जनता उदासीन हो जाती है जब देखती है कि सरकार जैसे चाहे वैसे कानून बना रही, हमको नहीं सुन रही, तो ज़ाहिर सी बात है वहाँ पर जो है जो लोग होंगे वह पूरी तरीके से उदासीन होंगे। अगली चीज क्या है, सबसे बड़ी चीज भारत जैसे देश में आप देख रहे हो कि हम लोकल गवर्नेंस पर बहुत ज्यादा फोकस हैं, हम जो पावर्स की है उसको डिसेंट्रलाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन पर जोर देते हैं, लेकिन इसमें क्या हो जाता है, जो आपके लोकल गवर्नेंस होती है ये सब कुछ आपकी उपेक्षित हो जाती है, इसका बहुत बड़ा रोल नहीं होता है। तो एकात्मक शासन की मेरिट डिमेरिट दोनों को हमने देख लिया कि इसके फायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या है। अब हम बात करते हैं दूसरी चीजें संघात्मक शासन की। आखिर जब कहीं पर यूनियन अगर मान लीजिए गवर्नेंस जो है बात हो रही है, यूनिटरी गवर्नेंस की बात हो रही है, तो वहाँ पर क्या-क्या लक्षण आपको देखने को मिलेंगे। देखिए, इसमें शासन की शक्तियों का केंद्र और राज्यों के बीच में विभाजन पाया जाता है, जैसा कि भारत सरकार में आपको देखने को मिलेगा। अपने यहाँ स्टेट को और जो सेंट्रल में बैठी गवर्नमेंट है, इन दोनों में पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है। इसके लक्षणों में अगर देखें क्या-क्या लक्षण अगर किसी देश में आपको दिखाई दें तो आप कहोगे यहां संघात्मक शासन है। सबसे पहले लिखित एवं कठोर सर्वोच्च संविधान होना चाहिए, इसमें सबसे जरूरी है। अपने यहां है क्या हम संघात्मक शासन को अप्लाई करते? नहीं। शक्तियों का विभाजन होना चाहिए, अपने यहां है पूरी तरीके से, फिर भी हम संघात्मक शासन नहीं लगाते। स्वतंत्र न्यायपालिका अपने यहां है। तो यह तीन आपकी जो मुख्य लक्षण है कि लिखित एवं कठोर, ठीक है, सर्वोच्च संविधान होना चाहिए, शक्तियों का विभाजन होना चाहिए और न्यायपालिका का स्वतंत्र होना बहुत जरूरी है। यह संघात्मक शासन के लक्षण होते हैं। अब इसमें हम बात करते हैं संघात्मक शासन के गौण लक्षण क्या-क्या हैं कि हर जगह आप कहीं भी नजर दौड़ाओगे जो विश्व के आपके प्रमुख संघात्मक शासन वाले देश हैं वहाँ दिखेगा। दोहरी नागरिकता होनी चाहिए, अपने यहां ऐसा प्रावधान नहीं है। द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका होनी चाहिए, अपने यहां ऐसा प्रावधान है। संप्रभुता का दोहरा प्रयोग होना चाहिए, ठीक है, संघात्मक में। तो वहाँ पर चीज़ें आपकी दोहरे प्रयोग को लेकर के अर्थ अलग अलग जाते हैं, ठीक है, दोहरे प्रयोग को लेकर के संघात्मक शासन के अर्थ अलग अलग जाते हैं, यानी किसी स्टेट को पावर दी भी जा सकती है और पावर नहीं भी दी जा सकती है, या जो भी छोटे छोटे स्टेट में मान लीजिए आपके गवर्नेंस को लेकर के अगर लोकल बॉडीज की जो गवर्नेंस बनी है उनमें कुछ पावर हम दे दें, कुछ पावर को नजरअंदाज कर दें, यह चीज यहाँ देखने को मिलती है। अब हम मेरिट के बारे में पढ़ लेते हैं कि अगर कहीं पर संघात्मक शासन है तो इसके प्रमुख गुण आप क्या-क्या बता सकते हो, क्या-क्या देख सकते हो। देखिए, सबसे पहली बात आती है राष्ट्रीय एकता एवं स्थानीय स्वायत्तता। अगर संघात्मक शासन है तो स्थानीय स्वायत्तता का आशय यहाँ पर है कि लोकल जो गवर्नेंस होगी वो चीज, ठीक है। और दूसरी बात आप यह मान सकते हो कि जो फ्रीडम होगी आपको वो चीजें ज्यादा बनी रहेंगी, राष्ट्रीय एकता स्पष्ट रूप से झलकेगी। अगली बात क्या बोला, केंद्रीयकरण और विकेंद्रीयकरण का समन्वय होता है, पावर्स का डी जो है सेंट्रलाइजेशन होता है और डिसेंट्रलाइजेशन होता है, यानी कुछ शक्तियाँ सरकार को होंगी तो कुछ जो है आपकी लोकल बॉडीज को दी जाएगी, यानी दोनों में शक्तियों का विभाजन बहुत अच्छे तरीके से होता है। अगला क्या बोला, प्रशासनिक दक्षता आपको यहाँ देखने को मिलेगी। विशाल राज्यों के लिए नितांत अनुपयुक्त होता है, अगर बड़े राज्य हो गए तो उनके लिए यह अनुपयुक्त होता है, उपयुक्त शासन नहीं है, ठीक है। निर्मल राज्यों को शक्तिशाली बनाने की पद्धति है, राजनीतिक चेतना इससे स्पष्ट रूप से झलकती है, शासन निरंकुश नहीं बनेगा, समय और धन की बचत होगी, अंतरराष्ट्रीय क्षेत्र में प्रतिष्ठा बढ़ती है और साथ ही साथ लोकतांत्रिक शासन के अनुकूल व्यवस्थाएँ यहाँ बनती चली जाती हैं। समझ गए? तो यह संघात्मक शासन के आपके प्रमुख मेरिट रही। अब डिमेरिट को देख लेते हैं कि इसके डिमेरिट में क्या-क्या आते हैं। सबसे पहली चीज तो कमजोर शासन होगा। दूसरी बात, देश की एकता को खतरा हमेशा बना रहता है कि जो संघ में आपके राज्य शामिल हुए हैं उन राज्यों के टूटने का। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका आपका है, 50 राज्यों का संघ है आपका, मिलकर के बना है। ये राज्य एक किस पर शर्त पर शामिल हुए है इसमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में एक ग्रुप में, लेकिन भारत में 28 राज्य हैं, 28 राज्य संघ में जो है शामिल हैं, लेकिन किसी भी राज्य को शामिल करने के लिए कोई शर्त नहीं है, कोई समझौता नहीं है हमारा, और किसी भी राज्य को अलग होने की कोई आजादी है ही नहीं। सरकार जैसा चाहेगी वैसा करना होगा, कोई भी राज्य भारत सरकार से अलग नहीं हो सकता अपने यहां, ठीक है। अपने यहां किसी राज्य को ऐसी पावर नहीं है ना कोई भी राज्य जो है किसी समझौते के तहत जो है भारत सरकार के संघ में शामिल हुआ है।
अगली चीज क्या बोल रहा है, संकट काल के समय उपयुक्त नहीं होता है संघात्मक शासन, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर कमजोर व्यवस्था दिखती है और राज्यों के अलग होने की आशंका बनी रहती है, जैसा कि मैंने अमेरिका को लेकर चर्चा किया। न्यायपालिका का रूढ़िवादी होना, यह भी चीज स्पष्ट रूप से यहां दिखने लगती है, यानी न्यायपालिका ऐसा मानने लगती है कि ऐसा होता था तो ऐसा ही होगा, नए चीजों पर प्रयोग वो नहीं करती है, क्योंकि न्यायपालिका अगर स्वतंत्र नहीं है तो वहां रूढ़िवादी होना उसका तय होता है। अभी यूरोपियन जो यूनियन है, इनमें भी कोरोना संकट काल में बहुत सारी चीजें अलग-अलग चल रही है, हो सकता है, ठीक है, एक कुछ आध एक आध संपादकीय में भी आपको देखने को मिला होगा कि यह टूट सकता है, हालांकि ऐसी चीजें अभी नहीं बनी हैं, लेकिन इनमें कहीं ना कहीं तकरार जारी है, वो सारी चीजें आपको बाद में स्पष्ट रूप से झलकेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले जो है व्यवस्था के बारे में। अगली चीज आपके सामने आती है, जब हम बात करते हैं, एक शब्द आप सुनते हैं क्वासी फेडरल के बारे में, ठीक है, अर्ध संघात्मक व्यवस्था जो होती है, क्वासी फेडरल जो आपका सिस्टम होता है, क्वासी फेडरल, फेडरल सिस्टम किसको बोलते हैं, अर्ध संघात्मक व्यवस्था। देखिए क्वासी फेडरल सिस्टम, जैसे मैंने अभी ऊपर बताया, एकात्मक शासन के भी लक्षण भारत में मिले और संघात्मक शासन के भी लक्षण भारत में मिले, तो जहां पर ऐसी व्यवस्था मिले ऐसे देश में जिसमें संघात्मक शासन के साथ साथ एकात्मक शासन के लक्षणों का भी होना पाया जाए, वो अर्ध संघात्मक व्यवस्था कहलाती है, और ऐसे राज्यों में भारत आपका बना हुआ है। समझ गए? तो यहां भारत के लिए एक विशेष आपका टर्म यूज होता है जिसको हम बोलते हैं क्वासी फेडरल सिस्टम। अब हम बढ़ते हैं तीसरे प्रकार के जो है शासन में, और यह शासन है आपके लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव के रिलेशन के आधार पर, विधायिका और कार्यपालिका के संबंध के आधार पर जब हम बात करेंगे कि कैसे कैसे शासन आपको देखने को मिलते हैं, तो एक शासन विश्व में बहुत व्यापक रूप से चल रहा, जो अपने यहां भी है, सबसे पहला आता है पार्लियामेंट्री सिस्टम, यानी संसदात्मक शासन प्रणाली। चलिए देखिए पार्लियामेंट्री सिस्टम किसे बोलते हैं। पार्लियामेंट्री सिस्टम गवर्नमेंट वह है ऐसी प्रणाली जिसमें कार्यपालिका पर व्यवस्थापिका का नियंत्रण होता है, यानी जो एग्जीक्यूटिव बैठी है, एग्जीक्यूटिव का पूरा पूरा नियंत्रण किस पर होता है, व्यवस्थापिका पर, ठीक है। व्यवस्थापिका कार्यपालिका व्यवस्थापिका की ही एक ऐसी समिति होती है जो उसी में से ली जाती है और उसी के प्रति उत्तरदायी होती है। अपने यहां जैसे लोकसभा में जितने भी आपके मंत्री बने बैठे हैं, ये मंत्री किसी से, उन्हीं संसद से लिए गए हैं, चाहे लोकसभा से चाहे आपके राज्यसभा से। लेकिन ये किसके लिए जरूरी होते हैं, जवाबदेह होते, ये लोकसभा के प्रति जवाबदेह होते हैं, यानी उसी में से ली गई और उसी के प्रति उत्तरदायी होती है। यह पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है, जो है फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का सबसे बड़ा उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं, इसके अतिरिक्त क्योंकि इसके अंतर्गत कार्यपालिका की शक्ति एक व्यक्ति में निहित ना होकर एक समिति में निहित होती और राज्य का मुख्य कार्यपालक केवल नाम मात्र का कार्यपालक होता। संसदीय प्रणाली को उत्तरदायी शासन का प्रकार भी कहते हैं, क्योंकि इसके अंतर्गत कार्यपालिका व्यवस्थापिका व जनता के प्रति उसी प्रकार उत्तरदायी है जिस प्रकार एक एजेंट अपने मालिक के प्रति अथवा कर्मचारी अपने स्वामी के प्रति। देखिए, जब भी कार्य इसमें हम बात करेंगे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की, तो यहां पर जो एग्जीक्यूटिव होती है यानी जो कार्य को पालन करवाती कार्यपालिका, उसकी शक्ति एक व्यक्ति में ना होती है, एक समिति बनती है, जैसे अपने यहां कैबिनेट मिनिस्टर, ठीक है। और राज्य का जो मुख्य कार्यपालक है यानी अपने यहां के प्रेसिडेंट, केवल नाम मात्र का शासक है, ठीक है। अपने यहां देख रहे हो आप, प्रेसिडेंट नाम मात्र का शासक है। संसदीय प्रणाली को उत्तरदायी शासन का प्रकार भी कहते हैं, क्योंकि इसके अंतर्गत कार्यपालिका व्यवस्थापिका व जनता के प्रति उत्तरदायी होती है, जैसे कि एक एजेंट अपने मालिक के प्रति होता है। समझ गए? तो यहां पर हमेशा जो लेजिस्लेटिव होगी, व्यवस्थापिका होगी, वो चीज क्या करेगी, वो एग्जीक्यूटिव के प्रति कहीं ना कहीं जवाबदेह बनेगी, मतलब पूर्ण रूप से क्या होगा, उस पर नियंत्रण होगा। अब ध्यान दीजिए, संसदीय शासन प्रणाली की मुख्य विशेषताएं। आप जब हम बात करेंगे कि मेन कैरेक्टरिस्टिक इसके क्या-क्या हैं, तो उसमें सबसे पहली चीज आती है क्या, कि वास्तविक व नाम मात्र कार्यपालिका का भेद। ठीक है, वास्तविक कार्यपालिका और नाम मात्र की कार्यपालिका के बीच में डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले देख लेते हैं, अपने यहां प्रेसिडेंट को क्या बोला जाता, अपने यहां प्रेसिडेंट को बोला जाता कि एक रबर का स्टाम्प है, ठीक है, क्योंकि वह वास्तविक शासक ना होकर के नाम मात्र का क्या हो जाता है, आपका शासक हो जाता है। देखिए समझिए इस बात को, इस शासन में कानूनी रूप से मुख्य कार्यपालक केवल नाम मात्र की कार्यपालिका होती है, जबकि वास्तविक कार्यपालक कैबिनेट अर्थात मंत्रिमंडल होता है। अपने यहां जो कैबिनेट पूरा बना हुआ है या जो मिनिस्टर्स एक तरीके से मंत्री परिषद है, इसको हम बोल सकते हैं कि समस्त कार्यपालक शक्तियां इसके हाथ में हैं। उदाहरण के लिए इंग्लैंड के राजा और भारत के राष्ट्रपति नाम मात्र कार्यपालिका हैं, वह मंत्रिमंडल वास्तविक कार्यपालिका है। दूसरी बात क्या आती है कि कार्यपालिका व्यवस्थापिका के संबंध में घनिष्ठता आपको घनिष्ठता देखने को मिलेगी। संसदीय शासन प्रणाली में कार्यपालिका और व्यवस्थापिका एक दूसरे से पृथक ना होकर यानी अलग ना होकर परस्पर घनिष्ठ रूप से संबंधित होते। जब उसी में से आपके बने हैं एग्जीक्यूटिव वाले, तो जाहिर सी बात है क्या होगी, हमेशा दोनों में एक घनिष्ठता आपको देखने को मिलेगी। वास्तविक कार्यपालिका की नियुक्ति नाम मात्र के कार्यपालक द्वारा व्यवस्थापिका के सदस्यों में से की जाती है। अपने यहां प्राइम मिनिस्टर है या अपने यहां अन्य जो मिनिस्टर होते हैं उनकी नियुक्ति तो कौन करता है, प्रेसिडेंट ही करता है, लेकिन प्रेसिडेंट चूँकि नाम मात्र का कार्यपालक है और वह व्यवस्थापिका के प्रति अपने कार्यों नीतियों के प्रति उत्तरदायी होती है। कौन? जो व्यवस्थापिका जिसको कार्यपालक ने चुना है, नाम मात्र के कार्यपालक ने, यानी प्रेसिडेंट ने। अगली तीसरी जो खूबी आपको देखने को मिलती है वह होती है कार्यपालिका वह का कार्य काल जो होगा अनिश्चित होता है, कब चला जाए कुछ पता नहीं। पाँच साल अपने यहाँ रहते लेकिन उससे पहले भी जा सकता। कार्यपालिका व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होती है पूरी तरीके से, ठीक है। मंत्रिपरिषद का व्यवस्थापिका के निम्न सदन के प्रति सामूहिक उत्तरदायी होता है, अपने यहाँ पूरा प्रोसीजर है। प्रधानमंत्री का नेतृत्व, यानी आज जहाँ पर संसदीय सरकार देखने को मिलेगी वहाँ पर आपके प्राइम मिनिस्टर का नेतृत्व होता है, यानी मंत्री परिषद सहित प्रधानमंत्री ही वास्तविक कार्यपालिका होती है। अब हम बात करते हैं पार्लियामेंट्री के बाद प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करें, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की बात करते हैं कि अमेरिका जैसे देशों में है तो इसके क्या-क्या लक्षण हैं। ध्यान दीजिए, जब इसको हम डिफाइन करना चाहेंगे तो डेफिनेशन इस प्रकार होगी कि अध्यक्षीय शासन पद्धति में, ठीक है, अध्यक्षीय जो शासन पद्धति होती है उसमें कार्यपालिका वैधानिक रूप से व्यवस्थापिका से पृथक होती है। अध्यक्षीय शासन पद्धति में कार्यपालिका वैधानिक रूप से व्यवस्थापिका से पृथक होती है, यानी इसमें जो आपकी एग्जीक्यूटिव बनाई गई, एक तरीके से जो मिनिस्टर्स बनाए गए, कैबिनेट मिनिस्टर बनाए गए, वो व्यवस्थापिका से अलग होते हैं, उनमें से लिए गए मेंबर्स आपके कहीं से भी नहीं होते, ना तो उसमें से ली जाती और ना ही उसके प्रति उत्तरदायी होती है। इस शासन प्रणाली में कार्यपालिका प्रमुख जो होगा नाम मात्र का शासक ना होकर वास्तविक शासक होता है, समझ गए, यानी सारी शक्तियाँ प्रेसिडेंट में ही होंगी, अर्थात इसमें वास्तविक और नाम मात्र वाला भेद आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आपका कार्यपालिका का जो प्रमुख होगा, जो वास्तविक शासक होता है, वही संविधान द्वारा दी हुई शासन की संपूर्ण शक्ति का प्रयोग करेगा। इस प्रकार शासन की प्रणाली में मुख्य कार्यपालक द्वारा नामित एक मंत्री परिषद होगी, यानी प्रेसिडेंट अपनी एक मंत्री परिषद बनाएगा जो मुख्य कार्यपालक को, यानी जो प्रेसिडेंट को उसके कार्यों में सहायता देती, किंतु उसकी व्यक्ति व्यवस्थापिका में से लिए हुए नहीं होते। एग्जीक्यूटिव बनेगी लेकिन एग्जीक्यूटिव बाहर के लोगों को ला करके बनती है, ना कि जो लोग लेजिस्लेटिव में बैठे हैं उन लोगों से लेकर के बनाया जाए। और वह व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी भी नहीं होते हैं, क्योंकि जब बाहर से लिए गए तो ज़ाहिर सी बात है वह सिर्फ़ मुख्य कार्यपालक के प्रति उत्तरदायी हैं, सिर्फ़ वह राष्ट्रपति के प्रति जवाबदेह होते हैं। इसके अतिरिक्त मुख्य कार्यपालक का कार्यकाल संविधान द्वारा निश्चित होता है। अपने यहाँ संविधान द्वारा फिक्स नहीं है जो इसमें जो है वास्तविक कार्यपालिका है।
और व्यवस्थापिका से उसका कोई संबंध नहीं होता। मंत्रिपरिषद के सदस्यों का कार्यकाल मुख्य कार्यपालक की मर्जी पर निर्भर करता। अपने यहां मंत्रिपरिषद के सदस्यों का कार्यकाल लोकसभा पर निर्भर करता है, जिसके प्रति वह उत्तरदायी है। अगर हम इसी में एक प्रसिद्ध विधिशास्त्री डॉक्टर गार्डनर की परिभाषा को देखें तो इन्होंने परिभाषित इस प्रकार किया कि अध्यक्षीय शासन वह शासन होता जिसमें कार्यपालिका अर्थात राज्य का अध्यक्ष तथा उसके मंत्री संवैधानिक रूप से अपनी अवधि के विषय में विधानमंडल से स्वतंत्र होते हैं। लेजिस्लेटिव से पूर्णतया वह स्वतंत्र हैं और अपनी राजनीतिक नीतियों के बारे में भी उसके प्रति उत्तरदायी नहीं होते हैं। यह किसकी? यह प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ GOVERNMENT की परिभाषा को लेकर के होगी। अब इसके हम मेन कैरेक्टरिस्टिक को देख लेते हैं कि वह ये कौन कौन से हैं। ध्यान दीजिए, सबसे पहली मुख्य विशेषता यह है कि इस शासन प्रणाली में कार्यपालिका और व्यवस्थापिका में घनिष्ठ संबंध ना होकर दोनों के बीच में पृथक्करण पाया जाता है। दोनों में अब जो है शक्तियों में बहुत, एक तो जब उनमें से व्यक्ति इसमें आते नहीं एग्जीक्यूटिव में, कार्यपालिका में, तो दोनों में संबंध होने की कोई बात ही नहीं। दूसरी बात, कार्यपालिका की वास्तविक शक्ति राज्य के अध्यक्ष के पास होती, यानी राष्ट्रपति के पास होती, इसमें नाम मात्र व वास्तविक कार्यपालिका का कोई भेद नहीं होता। तीसरा पॉइंट, इस शासन प्रणाली में कार्यपालिका का कार्यकाल निश्चित होता। चौथा पॉइंट बोला, मंत्रिपरिषद के सदस्य मुख्य कार्यपालक के केवल सचिव होते हैं, व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होकर मुख्य कार्यपालक के प्रति ये उत्तरदायी होते हैं। समझ गए? तो मंत्रिपरिषद को लेकर आप सारी चीजों को समझ चुके हैं, व्यवस्थापिका को लेकर के कि जब प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ GOVERNMENT होगी तो वहां एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव में क्या-क्या चीजें आपको देखने को मिलेंगी। अब हम बात करते हैं दलों के आधार पर। अगर हम दलों के आधार पर देखें कि विश्व में शासन के क्या-क्या रूप मिलते हैं, तो सबसे पहला आता है आपका एक दलीय सरकार कहां कहां है। संविधान के स्तर पर एक ही दल को चुनाव लड़ने का अधिकार होता है। मतलब संविधान ने बोला कि सिर्फ एक दल से ही व्यक्ति यहां पर प्रत्याशी के तौर पर होंगे और दूसरा दल कोई नहीं होगा। जैसे भूतपूर्व सोवियत संघ सहित अधिकांश जो कम्युनिस्ट आपके कंट्रीज हैं, साम्यवादी देश हैं, उन सभी में यह प्रणाली प्रचलित है एक दलीय सरकार की। जैसे चीन में कम्युनिस्ट पार्टी एकमात्र दल है, अन्य कोई पृथक दल है ही नहीं। वहां इलेक्शन लड़ना है तो इसी पार्टी के लोग लड़ते हैं, एक ही पार्टी के अलग-अलग व्यक्ति लड़ते हैं। समझ गए? अन्य दलों का अस्तित्व इसी दल के अधीन हो सकता है। रूस और चीन ये दोनों आपके इस पार्टी, ठीक है, कम्युनिस्ट शासन या एक दलीय सरकार के अंतर्गत बहुत बड़े उदाहरण आपको देखने को मिलेंगे। अगली चीज, अगर हम द्विदलीय सरकार की बात करें कि ऐसे देश जहां द्विदलीय हमें शासन स्पष्ट रूप से दिखें, तो इनमें सबसे चीज है अमेरिका और ब्रिटेन। दो देश हैं जहां पर द्विदलीय आपके शासन लागू है। जैसे अमेरिका में दो पार्टियां हैं, पहली है आपकी डेमोक्रेटिक और दूसरी है रिपब्लिक पार्टी। वहीं ब्रिटेन में देखें तो ब्रिटेन की पहली पार्टी है लेबर और दूसरी पार्टी, पार्टी है कंजर्वेटिव। इन दो पार्टियों के अलावा कोई भी पार्टी अब आपकी आगे नहीं स्वीकृत है इस देश में। बहुदलीय जब हम बात करते हैं कि बहुदलीय आपको सरकार कहां कहां देखने को मिलती है, बहुदलीय पार्टी की सरकार। तो इसके बहुत बड़े उदाहरण हैं नॉर्वे, फ्रांस, इटली और भारत। मतलब जितने कोई भैया छोट भैया चाहे तो वो भी अपनी एक पार्टी बना के खड़ा हो सकता है। ये चीजें हैं भारत में, ठीक है। अब देखते हैं विचारधारा के आधार पर लोकतंत्र क्या-क्या प्रकार हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीजें कंफ्यूजन बनी रहती है, तो आज सारी कंफ्यूजन को हम यहां क्लियर कर लेते हैं। उदारवादी लोकतंत्र, साम्यवादी लोकतंत्र और समाजवादी लोकतंत्र या लोकतांत्रिक समाजवाद, तीन प्रकार यहां बनते हैं। यहां बहुत कुछ स्पष्ट हो जाएगा और जितनी चीजें मैंने आपको तीन भागों में अलग-अलग करके पढ़ाई, इससे आपके बहुत सारे पॉइंट आज तक क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। इसमें आप मेंस में भी आपको क्वेश्चन मिल सकते हैं, प्रीलिम्स में तो मिलता ही मिलता है, एक प्रश्न पूछ लिया, दो प्रश्न पूछ लेता है, ठीक है। शासन को लेकर के प्रश्न पूछ लिया और वो प्रश्न हमारी, चूंकि देखो पॉलिटी छोटा सब्जेक्ट है और ऐसे सब्जेक्ट में जब डेढ़ सौ में से हमें लगभग बीस प्रश्न मिलने वाले हों तो कहीं भी गलत होने के चांस नहीं देना चाहिए, ठीक है। जब छोटे सिलेबस पर हमारी पकड़ अच्छी नहीं होगी तो जाहिर सी बात है इतिहास जैसे आपके जब प्रश्न हमें देखने को मिलेंगे जहां ना तो कोई आपका अंतिम छोर है और ना तो शुरुआत की पता है, तो वहां आपके लिए टफ हो सकता है। इसी वजह से छोटे सिलेबस को मैं बहुत व्यापक तौर पर बड़ा बता रहा हूं कि आपको हर एक पॉइंट अच्छे से क्लियर होता रहे। ये सारी नोट्स आपको ग्रुप में दे दी जाती है। आप वीडियो देख रहे हैं तो ग्रुप से जरूर जुड़ जाइए, सब्सक्रिप्शन ले लीजिए ताकि आपको सारी नोट्स आपको अच्छे से मिलते रहे हर दिन की क्लास की। ध्यान दीजिए, अब हम बात करते हैं इसमें सबसे पहले प्रारूप की, वह प्रारूप है आपका उदार लोकतंत्र का। उदार लोकतंत्र का मूल विश्वास यह है कि प्रत्येक व्यक्ति इतना विवेकी होता, विवेकी का मतलब ज्ञानवान होता है कि वह अपने बारे में सर्वश्रेष्ठ निर्णय स्वयं ले सकता है। इसीलिए यदि सभी व्यक्ति स्वतंत्र मतदान के माध्यम से अपने राजनीतिक प्रतिनिधि का चयन करते हैं और उन सभी उन प्रतिनिधियों के माध्यम से अपना शासन स्वयं चलाते हैं तो यह एक उदार आदर्श स्थिति होती है। समझ गए? यानी उदार लोकतंत्र का मतलब क्या हो गया कि हर एक व्यक्ति इतना ज्ञानवान है कि वह अपने बारे में सर्वश्रेष्ठ निर्णय ले सकता। इसीलिए हर एक व्यक्ति को स्वतंत्र मतदान के माध्यम से अपने राजनीतिक प्रतिनिधि का चयन करना चाहिए और उन प्रतिनिधियों के माध्यम से अपना शासन स्वयं चला दे, चलाते रहें, और यही एक उदार लोकतंत्र की व्यवस्था है। ठीक, अब इसमें अगर हम मेन मेन इसके कैरेक्टरिस्टिक देखें कि क्या-क्या चीजें आपको फीचर्स के तौर पर दिखाई देंगी जहां पर उदार लोकतांत्रिक प्रणाली है। देखिए, इसमें सबसे बड़ी चीज होती है कि एक से अधिक राजनीतिक दल या प्रत्याशी होते हैं। प्रत्येक वयस्क नागरिक को मताधिकार होता है, अपने यहां है भी भाई। निश्चित अंतराल के बाद स्वतंत्र व निष्पक्ष चुनाव होता है, अपने यहां देखने को मिलता है। राजनीतिक पदों तथा अधिकारियों का मुक्त प्रतिस्पर्धा होगी तथा योग्यता के आधार पर भरा जाना होगा। अपने यहां अधिकारियों को तो योग्यता के आधार पर नहीं भरते हैं।
ठीक, मतलब एक वो होता है, उनके लिए एग्जाम होता है, परीक्षा होता है, लेकिन कहीं पर भी आपको चुनाव जैसे माहौल नहीं मिलेंगे, चुनाव जैसे माहौल नहीं मिलेंगे। यहां उनके लिए एक परीक्षा के हिसाब से भरी जाती है, हर एक चीजें होती हैं। किसी वर्ग विशेष के लिए कोई विशेषाधिकार नहीं होने चाहिए, यह बोलता है आपका उदार लोकतंत्र। अगली चीज क्या होती है, पांचवा जो इसमें बिंदु है कि जनसंचार, मास मीडिया के साधनों पर सरकार का अनुचित दबाव व नियंत्रण नहीं होना चाहिए तथा सीमाओं के भीतर आलोचना का अधिकार भी मास मीडिया को दिया जाना चाहिए। छठी बात बोला कि न्यायपालिका का स्वतंत्र अस्तित्व होना चाहिए। ठीक है, तो कई चीजें आपको भारत देश के संविधान में भी, भारत देश में भी आपको देखने को मिलेगी। तो हम अपने लोकतंत्र को उदार लोकतंत्र की श्रेणी में भी रख सकते हैं। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं साम्यवाद की। कम्युनिस्ट आप बहुत बार सुनते हैं, साम्यवाद को सुनते हैं, है क्या, इसको समझ लेते हैं। देखिए, इसका प्रारंभ करने वाला था कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स ने यह सिद्धांत दिया, एक थियरी दिया जिस पर दुनिया चलने लगी। रूस में इसको प्रारंभ किया लेनिन ने और चीन में इसको प्रारंभ किया माओ त्से तुंग ने या माओ ने, इसको बढ़ाया व्यापक रूप से। कार्ल मार्क्स ने साम्यवादी लोकतंत्र की विचारधारा को प्रस्तुत किया है। उत्पादन के साम्यवादी है क्या, कम्युनिज्म होता क्या है, इसको समझिए व्यापक रूप से। कम्युनिज्म का मतलब है कि उत्पादन के समस्त साधनों पर कुछ लोगों का आधिपत्य है। मतलब जितने जगह पर प्रोडक्शन वाली चीजें चल रही, कोई भी फैक्ट्री है, कुछ भी है, कोई भी चीजें जहां प्रोडक्शन हो रहा, वो प्रोडक्शन चाहे कृषि से भी संबंधित हो, इन साधनों पर केवल कुछ लोगों का आधिपत्य होगा, कुछ लोगों का ही अधिकार होगा तथा अधिकांश जनसंख्या अपने जीवन यापन के लिए उन लोगों पर निर्भर होगी। यह है आपका कम्युनिस्ट साम्यवाद, जो सामान्य व्यक्ति का शोषण करते हैं। जहां जहां पर भी साम्यवाद है वहां ऐसी चीजें स्पष्ट रूप से दिखती हैं कि जो प्रोडक्टिविटी की चीजें हैं उन पर कुछ लोग ही हावी होते हैं, बाकी सारे लोगों का वहां पर शोषण होता है। समझ गए? दूसरी बात, शोषक कभी स्वेच्छा से शोषितों के हित में कार्य नहीं करेंगे। कोई मालिक यह क्यों चाहेगा कि हम अपने अंदर जो है अपने अंतर्गत कार्य करने वाले व्यक्तियों को कोई चीजें दे दे। वहां पर ऐसा कुछ भी आपको नहीं मिलेगा जहां साम्यवाद की सरकार है। अतः शोषितों को एक हो जाना चाहिए तथा शोषक सत्ता को समाप्त कर देना चाहिए, चाहे हिंसा क्यों ना करनी पड़े। ठीक है, ये चीजें क्या है, ये कार्ल मार्क्स की आपको विचारधारा देखने को मिल रही है, साम्यवादी लोकतंत्र की विचारधारा। क्या चीजें कि शोषक कभी भी स्वेच्छा से शोषितों के हित में कार्य नहीं करेगा, इसीलिए दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ। ठीक है, वो तो नारा बहरहाल दूसरों के द्वारा दिया गया। इसने कहा कि शोषक सत्ता को समाप्त कर देना चाहिए, ये कार्ल मार्क्स की अपनी थ्योरी है, उसी पर हम लोग बातचीत कर रहे हैं। मतलब उसके लिए इन्होंने बाकायदा कहा कि इसके लिए हिंसा करने पड़े तो जायज है। इसके बाद सर्वहारा आम आदमी का शासन स्थापित होगा, ठीक, जिसमें सभी बराबर होंगे। अब रियल थ्योरी पर आप साम्यवाद के आ रहे हो।
अब रियल थ्योरी पर साम्यवाद क्या बोलता? साम्यवाद यह कहता कि एक ऐसा शासन आए जिसमें सब बराबर हों, सभी से उनकी क्षमताओं के अनुरूप कार्य लिया जाएगा तथा प्रत्येक व्यक्ति को उसकी आवश्यकताओं के अनुरूप सुविधाएं दी जाएंगी। इसी आधार पर वर्तमान में रूस और चीन की सरकारें करने का दावा करती, लेकिन यह दावा पूरा खोखला है। चीन में तो यह दावा पूर्ण रूप से खोखला है और बात रसिया की करें तो वहां भी खोखली ही चीजें नजर आएंगी। ये लोग क्या मानते कि सभी लोग बराबर होंगे उस शासन के अंतर्गत, लेकिन ऐसी चीजें दिखाई नहीं देती। तो कार्ल मार्क्स ने क्या बोला? सबसे पहले ये थ्योरी देने के पीछे इन्होंने बताया कि उत्पादन के समस्त साधनों पर जब कुछ लोगों का आधिपत्य है तो अधिकांश जनसंख्या इन व्यक्तियों के अंडर में कार्य करती, तो जो लोग शोषित हैं उन सभी को बगावत करनी चाहिए, हिंसा करनी चाहिए और अपनी सरकार की स्थापना करनी चाहिए। यह कम्युनिस्ट का सिद्धांत रहा जो कि कार्ल मार्क्स के द्वारा दिया गया। अब हम बात करते हैं लोकतांत्रिक समाजवाद की। लोकतांत्रिक समाजवाद क्या है? समाजवादी लोकतंत्र साम्यवादी लोकतंत्र का एक उदारवादी रूप है। समाजवादी जो लोकतंत्र है, यानी जब हम सोशलिस्ट डेमोक्रेसी की बात करेंगे, यह साम्यवादी लोकतंत्र का एक उदारवादी रूप है, लिबरल फॉर्म है, जिसकी मान्यता है कि यदि उदारवादी लोकतंत्र की प्रणालियों को सही रूप से लागू किया जाए तो वह सामाजिक व आर्थिक न्याय स्थापित करने में सक्षम होंगे। यह लोकतांत्रिक समाजवाद मानता है। समझ गए? भारतीय लोकतंत्र इसी का उदाहरण है। प्रगतिशील कराधान होना चाहिए, रोजगार का अधिकार होना चाहिए, समाज के वंचित वर्गों के लिए संरक्षणात्मक भेदभाव का प्रावधान होना चाहिए, साथ ही साथ बैंकों का राष्ट्रीयकरण होना चाहिए, गरीबी निवारण की विभिन्न योजनाएं होनी चाहिए। लोकतांत्रिक समाजवाद में व्यक्ति की गरिमा और समाज दोनों का महत्व बहुत जरूरी होता है। तो ये चीजें किसके अंतर्गत रही? ये सब कुछ आपकी लोकतांत्रिक समाजवाद के अंतर्गत रही और भारत में समस्त चीजें आपको देखने को स्पष्ट रूप से मिलती हैं। तो दोस्तों, जितनी चीजें रही, शासन के जितने प्रकार रहे, हर जगह विश्व में लेकर के मैंने सब कुछ आपसे डिस्कस कर लिया। तो पहला पॉइंट हम लोग आप जो है समाप्त कर चुके हैं। नए लेक्चर में हम लोग शुरुआत करेंगे, वह शुरुआत आपकी होगी 1600 से जो आगमन होता है ईस्ट इंडिया कंपनी का, वहां से हम लोग प्रारंभ करेंगे। यानी हम लोग अगले लेक्चर में आपके बात करेंगे कि बैकग्राउंड ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, तो तब तक तीनों लेक्चर को बहुत अच्छे से पढ़िए, नोट्स को बहुत ढंग से पढ़िए, फिर इन पर आपको क्विज मैं कराऊंगा। इधर क्विज नहीं हो रही थी इस वजह से, क्योंकि मैं चाह रहा था कि सारे पॉइंट को कब क्लियर कर दिया जाए, फिर आपके समक्ष मैं क्विज रखूं। तो चैनल को जो नए मित्रगण हैं वो लोग सब्सक्राइब करें, सारे वीडियोस फ्री होंगे, क्विजेस फ्री होंगे, बस PDF और नोट्स के लिए हमारे पेड ग्रुप से आपको जुड़ना होता है। उनके लिए दिए गए नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं और पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए भाई।